नमस्कार and welcome you to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. So recently USA ने रिलीज करी है अपनी रिपोर्ट ऑन टेररिज्म। इस रिपोर्ट में बहुत ज़्यादा मैं कहूँगा Shocking facts इन्होंने रखे हैं दुनिया के सामने। इन्होंने एक बात तो यहाँ पर ये भी मेंशन करी है, यहाँ पे आप देख पाओगे इस पे आर्टिकल है कि जो इस्लामिक स्टेट है वहाँ पर 66 नॉन इंडियन ओरिजिन के फाइटर्स आपको मिलेंगे। हालांकि ये जो आतंकवादी है इनको भारत ने वापस अपने देश में एक्सेप्ट नहीं किया है और बहुत से न्यूज़ आर्टिकल्स इस पर पब्लिश हुए हैं, तो डिस्कस करेंगे यहाँ पर कि जो ये 66 का नंबर है क्या भारत के लिए चिंताजनक है, बाकी कंट्री से कितने लोग गए हैं यहाँ पर ये भी हम डिस्कस करेंगे, और pakistan के बारे में क्या कहा है इस रिपोर्ट में ये भी हम जानेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट है India इंटरनल सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव और फॉरेन पॉलिसी के हिसाब से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट 2021 की रिसेंटली किसने रिलीज करी है? WHO, UNICEF, BRICS या फिर UNODC? कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। Now USA ने एक सिस्टम स्टार्ट किया था कि 2016 से इन्होंने लॉन्च करनी स्टार्ट कर दी कंट्री रिपोर्ट्स ऑन टेररिज्म। इन रिपोर्ट्स में यूएस ये बताता है कि उस पर्टिकुलर ईयर में एक कंट्री में कितने आतंकवादी अटैक हुए हैं, वो कंट्री क्या एक्शन ले रहा है आतंकवाद के अगेंस्ट। तो जो पांचवा एडिशन है इस रिपोर्ट का ये सामने आ चुका है, कंट्री रिपोर्ट्स ऑन टेररिज्म 2020। इसमें लिखा है साल 2020, मगर इसको रिलीज किया गया है दिसंबर 16 2021 को। ना यहाँ पे अगर मैं क्लिक करूंगा तो ये रिपोर्ट आप देख पाएंगे, 2 MB की रिपोर्ट है, PDF format में ये आपको मिल जाएगी। और यहाँ पे आप अगर क्लिक करोगे तो कंट्रीज़ के हिसाब से यहाँ पर उन्होंने दे रखा है डेटा कि कौन सा कंट्री कितना एक्शन ले रहा है आज के समय आतंकवाद को रोकने के लिए। अब देखिए pakistan को अगर हम डिस्कस करें यहाँ पर, क्योंकि प्राइमरली pakistan एक ऐसा देश है जो बहुत ज़्यादा फोकस में रहता है इस रिपोर्ट में, तो pakistan के बारे में इस रिपोर्ट में ये लिखा है कि 2020 में pakistan ने कुछ स्टेप्स लिए हैं उन आतंकवादी संगठनों की फाइनेंसिंग रोकने के लिए जो भारत को टारगेट करते हैं। हालांकि उन्होंने बाद में ये भी ऐड किया है कि इसका प्राइमरी रीज़न ये है कि pakistan पूरी कोशिश कर रहा था कि ये लोग FATF की ग्रे लिस्ट से बाहर निकल जाएं, मगर जैसे कि आप सब लोग जानते हैं pakistan इसमें सक्सेसफुल नहीं रहा। आज भी ये लोग FATF की ग्रे लिस्ट में आपको मिलेंगे। फिर आगे यूएस कैटेगोरिकली ये लिखता है कि रिसेंटली pakistan के एंटी टेररिज्म कोर्ट में, जो इनका लाहौर में एंटी टेररिज्म कोर्ट है, उसने हाफिज सईद को सजा तो सुनाई है, साढ़े पाँच साल की आप अगर देखो तो उसको सजा मिली है जेल में, मगर बाकी जो बहुत ही बड़े आतंकवादी संगठन है जो India को टारगेट करते हैं, फॉर एग्जाम्पल जैश ए मोहम्मद, उसका जो फाउंडर है मसूद अजहर, उसके अगेंस्ट pakistan ने कोई एक्शन लिया नहीं है। और ये एक बहुत ही बड़ा इशू है India Pakistan के बीच में, क्योंकि मसूद अजहर ने एक बहुत ही क्रिटिकल रोल निभाया था 2008 के मुंबई टेरर अटैक्स में। आगे देखो यूएसए ने अपनी रिपोर्ट में यह भी लिखा है कि pakistan की सरकार आज के समय एनजीओज के साथ मिलकर अपने देश में 5 डी रेडिकलाइजेशन कैंप्स चला रही है। इसके बारे में टू बी ऑनेस्ट मुझे भी पता नहीं था, हालांकि गिनती के सिर्फ 5 ही ऐसे कैंप्स हैं, मगर ये कितना एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है कि Pakistan भी यहाँ पर मानता है कि कई लोग हैं इनके देश में बहुत ज़्यादा रेडिकलाइज्ड हैं, तो उनको ये लोग डाल देते हैं एक डी रेडिकलाइजेशन कैंप में, जहाँ पे उनको मिलती है वोकेशनल ट्रेनिंग, मतलब कि उनको कुछ ना कुछ हुनर ये लोग सिखा देते हैं ताकि ये लोग आतंकवाद के अलावा किसी और चीज़ पर फोकस करें। काउंसलिंग पर ये लोग फोकस करते हैं, थेरेपी पर फोकस करते हैं। और ये सब शुरू पता कब हुआ था? इंटरेस्टिंगली Pakistan ने अपने देश में पहला डी रेडिकलाइजेशन कैंप शुरू किया था 2013 में। इसका आर्टिकल मैं आपको दिखा देता हूं। तो यहां पर आप देख पाओगे 2013 का आर्टिकल है, Pakistan ambitious programme to re educate militants. और इस टाइप का होता है इनका डी रेडिकलाइजेशन कैंप। यहाँ पर जो रेडिकलाइज लोग हैं ये इकट्ठा बैठते हैं। यहाँ पर एक बहुत ज़्यादा ब्रेव टीचर है और यहाँ पे आप देख पाओगे इस तरीके से कैंप ऑपरेट करता है। जो एनजीओज यहाँ पर इन्वॉल्व है, ये लोग वैसे 2011 से ये सब काम कर रहे हैं, मगर Pakistan मिलिट्री के साथ इन्होंने 2012-13 के आसपास कोलैबोरेशन करी और फिर जो ये डी रेडिकलाइजेशन कैंप है ये शुरू हुआ। नाउ यूएस ने यहाँ पर एडमिट किया है कि ऑल्दो Pakistan की गवर्नमेंट ने जो ये डी रेडिकलाइजेशन कैंप्स हैं ये बहुत ही बड़ी स्केल पर बनाने स्टार्ट कर दिए हैं इनकी मिलिट्री के साथ, मगर Pakistan में आज भी बहुत सारे मदरसाज हैं, ये यूएस की रिपोर्ट कह रही है, जो वायलेंट एक्सट्रीमिज्म जो डॉक्टरिन है ये प्रीच करती है। तो इस वजह से क्या है कि Pakistan से बहुत से लोग आज भी निकल रहे हैं जो आतंकवादी संगठनों को ज्वाइन कर लेते हैं, चाहे वो इस्लामिक स्टेट हो, कोई और आतंकवादी संगठन हो। तो ये इशू जो है अभी भी बना हुआ है। और आगे यूएसए ने ये भी यहाँ पर ऐड किया है कि अभी के लिए Pakistan के जो एक्शन ये इन्होंने लिए हैं, इस वजह से ही Pakistan ब्लैक लिस्ट से बचा हुआ है एफएटीएफ की। ये एक्शन भी ये लोग अगर ना लेते तो Pakistan सीधा एफएटीएफ की ब्लैक लिस्ट में जाने वाला था। फिर आगे आप अगर देखें तो इन्होंने शॉकिंगली ये भी बताया है कि जो इस्लामिक स्टेट है उसमें आज के समय 66 नॉन इंडियन ओरिजिन फाइटर पहुंच चुके हैं। आतंकवादी ही हैं ये, फाइटर तो नहीं है। ये इस्लामिक स्टेट में आज के समय काम कर रहे हैं, मगर India ने कोई भी एफटीएफ है जो फॉरेन टेररिस्ट है इसको रिपैट्रिएट नहीं किया है। मतलब कि वापस हम जो ये आतंकवादी हैं उनको नहीं लेते, ये हमारी पॉलिसी है। नाउ अगर यहाँ पे आप सोच रहे हैं कि 66 एक बहुत ही बड़ा नंबर है, तो मैं आपको ये बता दूं कि यूनाइटेड किंगडम में ये जो नंबर है ये 800 से लेकर 1000 के आसपास है। ये 2016 का आर्टिकल है द गार्डियन का। यहाँ पे आप देख पाओगे जो टोटल टैली है ब्रिटन्स की। अब जो ये ब्रिटन्स हैं इनमें से 80 टू 90 परसेंट जो है ये साउथ एशियन ओरिजिन के होते हैं, पाकिस्तानी या फिर इंडियन इमिग्रेंट्स के बच्चे होते हैं, या फिर वही इमिग्रेंट्स होते हैं जो इवेंचुअली इस्लामिक स्टेट चले जाते हैं ब्रिटेन से। यहाँ पे इनका नंबर बताया गया था 850। तो आप अगर देखिए India की आबादी के हिसाब से हमारे यहाँ रेडिकलाइजेशन उस लेवल पर नहीं हुई और ये कहीं ना कहीं इंडियन सोशल फैब्रिक की जीत है। हमारे यहाँ जो एक सेकुलरिज्म हम कहते हैं संविधान में है, वो सिर्फ संविधान में ही नहीं लोगों की नसों में भी उतर चुका है। लोग यहाँ पर रेडिकलाइजेशन की तरफ उतना आप कह सकते हैं नहीं झुकते जितना बाकी कंट्रीज में झुक रहे हैं। मगर यूएसए ने फिर भी यहाँ पर एक इशू रेस किया है इंटरनेट का। इंटरनेट के थ्रू इन द फ्यूचर जो रेडिकलाइजेशन है ये फैल सकती है। तो इंपॉर्टेंट ये है कि यूएस और India मिलकर जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का रेजोल्यूशन 309 है इसको प्रॉपरली एनफोर्स करे। इसमें यही लिखा है कि आतंकवाद से निपटने के लिए बहुत ज़्यादा कड़े मेजर लिए जाएंगे। कोई भी इंफॉर्मेशन है रिगार्डिंग एनी टेररिस्ट ये यूएस और India आपस में शेयर करेंगे ताकि दोनों कंट्री सेफ रहे। और इस बीच एक क्वेश्चन यहाँ पर यह भी आता है कि जो ये आतंकवादी India से बाहर चले जाते हैं या फिर किसी भी देश से बाहर चले जाते हैं, क्या उस कंट्री को उन आतंकवादियों को वापस एक्सेप्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? इसको लेकर दुनिया की जो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पे डिबेट होते हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे यूनिवर्सिटी ऑफ बर्मिंघम का एक आर्टिकल है कि returning foreign fighters, again fighters नहीं आतंकवादी हैं, what are the ethical and practical responsibilities. तो यहाँ पर मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि क्या आप मानते हैं कि डी रेडिकलाइजेशन कैंप्स के थ्रू जो लोग एक देश के बाहर चले जाते हैं आतंकवाद करने के लिए, जब वो वापस आना चाहते हैं तो क्या उनको एक्सेप्ट करना चाहिए? क्या ये एथिकली ठीक होगा नहीं होगा? लिखेगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में, मैं जानना चाहूँगा आपका ओपिनियन। ना वापस आते हैं हम लोग अपने क्वेश्चन पे कि जो वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट 2021 है ये किसने रिलीज करी थी? तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन डी UNODC, मतलब कि United Nations Office on Drugs and Crime. आपको बताना है कि इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं कमेंट सेक्शन में। इसने रिसेंटली रिलीज करी है ये ड्रग रिपोर्ट जिसमें बताया गया है कि because of COVID nineteen pandemic दुनिया भर में जो ड्रग्स की कंजम्पशन है ये बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि Unacademy के जो upsc कोर्सेज हैं इनमें एनुअल प्राइस हाइक आने वाला है, इनके प्राइसेस बढ़ने वाले हैं तेईस तारीख को। तो उससे पहले आप अगर चाहें तो ये कोर्सेज परचेज कर सकते हैं, नहीं तो उसके बाद there will be a price hike. Comment section में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे Unacademy के यूनिक कॉम्बो कोर्सेज जिसके अंडर आप upsc प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी कर सकते हैं इन अ सिंगल परचेज। ये सारे कोर्सेज अलग अलग परचेज करोगे और Unacademy तो आपको फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा पे करने होंगे। तो अगर आप अभी एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, आपके पास टाइम है, तो जो चौबीस महीने का कोर्स है ये भी आप कर सकते हैं परचेज, मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं you do not have to pay these prices. Simply code use करो PD10 और यहाँ पे आपको मिलेगा टेन परसेंट डिस्काउंट। और अगर आप आजकल में ये कोर्स परचेज करते हैं तो थ्री मंथ्स आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे इन योर सब्सक्रिप्शन। तो आपका जो टोटल यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेंथ होगी ये चौबीस महीने की नहीं होगी, ये होगी सत्ताईस महीने की। So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.